Kaise हो aap Sab? I hope आप सब अच्छे होंगे और मजे में होंगे और आप सभी का welcome है आज की इस वीडियो के अंदर। देख रहे हो आप सब क्या हो रहा है मार्केट के अंदर, एक अच्छा खासा क्रैश हमको देखने को मिल रहा है। और आज मॉर्निंग में जब आप उठे होंगे तो आपने बिटकॉइन को देखा होगा उन्नीस हज़ार सात सौ, आठ सौ, नौ सौ की रेंज में, और अभी भी बिटकॉइन जो है उन्नीस हज़ार आठ सौ पे ही ट्रेड कर रहा है। रीज़न क्या है कि बिटकॉइन में इतना अच्छा खासा डंप देखने को मिला, आठ परसेंट प्राइस टूट गए बिटकॉइन के। अगर मार्केट का किंग आठ परसेंट डाउन हो रहा है, मींस ऑल्ट कॉइन्स के लिए काफ़ी अच्छा खासा डंप यहाँ पे देखने को मिल रहा है और मिल भी रहा है। बहुत सारे ऑल्ट कॉइन्स टेन टू ट्वेल्व परसेंट अच्छे खासे डंप हुए हैं। अब बिटकॉइन की जो वैल्यू चल रही है वो नाइनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड पे चल रही है। कल नाइट तक भी अगर हम बात करें इक्कीस हज़ार के लेवल पे ट्रेड कर रहा था, इक्कीस हज़ार तीन सौ चार सौ के लेवल, और जैसा कि हमने डिस्कस किया था कि ट्वेंटी वन थाउजेंड डॉलर दिख सकता है, शायद आपको जो है ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर देखने को मिले, लेकिन कल नाइट में ही ट्वेंटी थाउजेंड नाइन हंड्रेड टच कर लिया था। लेकिन सारा जो खेल हुआ है वो नाइट में हुआ है, मींस ट्वेल्व से लेके सिक्स। और ये टाइम एक ऐसा टाइम होता है जब लास्ट फोर आवर की कैंडल जो रात को वन थर्टी पे और जो वन डे की कैंडल, जो डेली कैंडल बनती है वो मॉर्निंग में बनती है फाइव थर्टी के ऊपर, है ना, मॉर्निंग में फाइव थर्टी। और सारे गेम जो होते हैं, सारे क्रैश, सारे पंप आप देखते होंगे मॉर्निंग में ही होते हैं मोस्टली, है ना। जो रात की लास्ट कैंडल बनती है वन थर्टी के ऊपर, वन थर्टी से लेके फाइव थर्टी का जो टाइम होता है वो ही एक टाइम ऐसा होता है जब मार्केट के अंदर गेम होते हैं। चाहे वो डंप वाला गेम होना है तो डंप वाला होगा, पंप वाला होगा तो पंप वाला होगा, क्योंकि उस लास्ट फोर आवर की कैंडल के बाद जो कैंडल बनती है वो वन डे की नई कैंडल बनती है, है ना। और नई कैंडल कहीं ना कहीं गेम चेंज करती है, उससे पहले गेम चेंज हो जाते हैं, उस चार घंटे के गैप में पूरे गेम चेंज हो जाते हैं। और वही चीज़ हुई है, है ना। आप मॉर्निंग में उठे, बिटकॉइन को आपने देखा नाइनटीन थाउजेंड डॉलर्स के ऊपर, उन्नीस हज़ार आठ सौ के जो लेवल्स हैं वो बिटकॉइन ने हमको दिखा दिए। रीज़न क्या है डंप आने का, उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे, क्योंकि बिन मौसम बरसात जैसे होती है वैसे ही इस डंप को कहेंगे। कोई बड़ा रीज़न था नहीं, लेकिन कहीं ना कहीं माहौल बना दिया, बस माहौल बनना चाहिए और माहौल बना। कुछ ऐसे रीजंस निकल के आ भी रहे हैं जिनकी वजह से माहौल बना और कहीं ना कहीं सेंटिमेंट्स बिगड़े ट्रेडर्स के, इन्वेस्टर्स के, वेल्स के। वेल्स का पूरा पूरा गेम है यहाँ पे, अगर आप देखोगे काफ़ी अच्छा खासा क्रैश है मार्केट के अंदर। और सीपीआई डेटा आने वाला है फोर्टीन मार्च को, उससे पहले हम एक एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि एक लिटिल रिकवरी जो है बिटकॉइन हमको अगले तीन चार दिन में दिखा सकता है। मतलब सीपीआई डेटा फोर्टीन मार्च को आएगा तो तीन चार दिन में कुछ भी यहाँ पे हो सकता है।
वो तो बात हो गई सीपीआई डेटा की, लेकिन यहाँ पे मार्केट डंप हुआ क्या और अब आगे क्या हो सकता है। 19,800-900 के लेवल ट्रेड कर रहा है बिटकॉइन, हो सकता है थोड़ी सी लेवल और नीचे आ जाए, ठीक है। जब इतना डाउन आ चुका है तो थोड़ा सा और लेवल नीचे आ सकता है। कुछ रीजंस ऐसे हमको देखने को मिले पिछले कुछ दिनों से, आप देख रहे होंगे सिल्वर गेट बैंक पूरी तरह शट डाउन हो चुका है, पूरी तरह शट अपने जो आ, काम काज है वो सब कुछ बंद कर दिया इस बड़े बैंक ने, है ना। इसका भी कहीं ना कहीं एक कहते हैं ना इन्वॉल्वमेंट रहा है। अब कहीं ना कहीं सारी जो न्यूज़ है वो सारी न्यूज़ मिलके थोड़ा थोड़ा जो है मार्केट को इम्पैक्ट कर रही है और किया भी है, है ना। Silver gate bank, US government जिनके पास 50,000 बिटकॉइंस, जिनमें से 9,800 बिटकॉइंस कॉइन बेस के ऊपर ट्रांसफर किए, तो कहीं ना कहीं उन बिटकॉइन के साथ क्या कुछ हुआ है, है ना। जैसा हम आपके साथ कह रहे थे, कल ही डिस्कस कर रहे थे कि डंप ना आ जाए और वो डंप आ ही गया। इसके साथ साथ यूएस गवर्नमेंट ने जो crypto माइनर्स है यूएस के अंदर, <clears throat> जो crypto की माइनिंग करते हैं यूएस में, उनके लिए 30% टैक्स एप्लीकेबल कर दिया। मीन्स जो इलेक्ट्रिसिटी यूज कर रहे हैं माइन, माइन, माइनर्स, उनके लिए 30% का यहाँ पे जो है टैक्स यूएस गवर्नमेंट ने एप्लीकेबल किया है। ये भी एक कहीं ना कहीं न्यूज़ माइनर्स के सेंटीमेंट्स बिगाड़ रही है। और माइनर्स आप बहुत ज़रूरी हैं मार्केट के अंदर जो बिटकॉइन की माइनिंग करते हैं, है ना, क्योंकि माइनिंग के लिए जो यूज़ होती है वो इलेक्ट्रिसिटी यूज़ होती है। 24 आवर इलेक्ट्रिसिटी चाहिए ही चाहिए माइनिंग के लिए, है ना, तो उसको कट ऑफ नहीं कर सकते। और उसी को लेके एक बड़ा एक्शन यूएस गवर्नमेंट का। उसके बाद बाद अगर हम देखें यहाँ पे कू कॉइन को लेके एक अपडेट आ रहा है और यहाँ पे यूएस के जो अटॉर्नी जनरल हैं उन्होंने एक लॉ सूट फाइल कर दिया कू कॉइन एक्सचेंज के ऊपर। बहुत बड़ी अपडेट है। हमने अभी रिसेंटली नवंबर में देखा एफटीएक्स एक्सचेंज दिवालिया हो गई, इतनी बड़ी एक्सचेंज दिवालिया हो गई। और कू कॉइन का हम सीन काफ़ी टाइम से देख भी रहे हैं। कू कॉइन के अगर आप देखेंगे गेनर लिस्ट या कू कॉइन एक्सचेंज अगर आप यूज़ करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएशंस होते हैं कू कॉइन एक्सचेंज के ऊपर। मतलब बहुत सारे कॉइन्स में फ्लक्चुएशन हाई लेवल पे पंप डंप होते हैं। उस नज़रिए से भी देखें और ये जो लॉ सूट फाइल हुआ है तो कहीं ना कहीं कू कॉइन डेंजर जोन में जा सकती है। अगर ऐसा हुआ और एफटीएक्स वाली पिक्चर हमको कू कॉइन ने भी दिखाई तो मार्केट और भी नीचे जा सकता है, ठीक है। एक ये भी रीज़न बहुत बड़ा रीज़न है कि लॉ सूट फाइल कर दिया एक्सचेंज के खिलाफ। और तीसरे रीज़न की अगर हम यहाँ पे बात कर लें तो वो है जस्टिन सन और उनका इकोसिस्टम और उनकी हुआबी ग्लोबल बिल्कुल भी संभाल नहीं पा रहे हैं, मैनेज करना कहीं ना कहीं उनसे मैनेज हो ही नहीं पा रहा है इतना बड़ा इकोसिस्टम। यूएसडीडी लेके आए थे मई मंथ के अंदर पिछले साल 2022 में, बड़े जोर शोर से उसको लॉन्च किया, लेकिन उसके बाद बिल्कुल भी टिक नहीं पाया। कितनी बार हमने डीपैग होते हुए देखा। ये स्टेबल कॉइन ट्रॉन इकोसिस्टम का स्टेबल कॉइन है यूएसडीडी। आज हुआबी ग्लोबल जो एक्सचेंज है उसका टोकन एचटी काफ़ी अच्छा खासा क्रैश हमको देखने को मिला। एक फ्लैश क्रैश जो होता है वो एच टी टोकन में देखने को मिला और ये एक बहुत बड़ा रीज़न है कि एच टी टोकन हुआ भी ग्लोबल भी कहीं ना कहीं डगमगा रही है। अगर उस, उसका खुद का टोकन इतना बड़ा क्रैश दिखा रहा है तो भैया ये सिग्नल्स होते हैं समझने वाले, है ना। और ये सिग्नल काफ़ी बड़े सिग्नल्स हैं। और जस्टिन सन अब क्या करेंगे, हंड्रेड मिलियन डॉलर का फंड तो अनाउंस कर दिया, हंड्रेड डॉलर मिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट तो अनाउंस कर दी, जो कुछ हुआ है, लेकिन जो इकोसिस्टम डगमगा रहा है उसको कौन संभालेगा, ये एक बहुत बड़ी बात है। Tron ecosystem, T R X coin, U S D D, जितने भी ट्रॉन के साथ जुड़े हुए कॉइन्स हैं, और साथ के साथ हुआबी ग्लोबल और एच टी टोकन, इसके साथ साथ यूएस गवर्नमेंट का बड़ा डिसीजन और कू कॉइन पे लॉ सूट, ये कुछ बड़े फैक्टर्स रहे जिन्होंने मिल के crypto मार्केट को क्रैश कर दिया, है ना। तो थोड़ा सा वेट करें मार्केट की सिचुएशन का, बाकी अपडेट हम टेलीग्राम पे करेंगे। तो ये सारी चीज़ें हुई हैं मार्केट में और I hope आप समझ गए होंगे इस वीडियो में। थोड़ा सा वेट करें, कोई ट्रेड लेने की ज़रूरत नहीं है, अभी अवॉइड करो मार्केट स्टेबल होने तक। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। किसी भी crypto में इन्वेस्ट कर रहे हैं हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।